हेलो फ्रेंस आपकी अपनी यूटूब चैनल डिजिटल देभू मैं आपका स्वागत है फ्रेंस आज की वीडियो में सौल्व करेंगे वन आरक्सी जिसका पद कोड है एक सो दो जिहां फ्रेंस इसको सौल्व करने के बात आपको यहाँ आड़े हो जाएगा की समुगाव के किस टाइब के पूछे जाते हैं और हिंदी में किस टाइब के कॉशन पूछे जाते हैं और उत्राखंड जीगी से रिलेटेड किस टाइब के कॉशन पूछे जाते हैं तो पूरी जानकारी आपको हो जाएगी जो की आगामी उत्राखंड पुलिस के जो भरती आनी वाली है उसके लिए भी आपके लिए helpful हो सकते हैं तो friends आईए वीडियो श्टार्ट करते हैं तो friends यह आपका जो marks होता है पुरा 100 marks का होता है और आपको 2 hours घंटे का time दिया जाता है तो friends इसकी बाद आपका यहाँ पर caution paper यहाँ पर देख जाता है तो यह है friends question paper 1RXC का जो कि आपकी आगामी परिक्षाओं के लिए काफी helpful हो सके है हिंदी से related question तो friends यहाँ पर पहला question है निन मैसे कौन सा सब्द सरसोती का परियाई वाची नहीं है जी हाँ friends सबसे पहले हम यहाँ जान लेंगे कि सरसोती के जो परियाई वाची सब्द है वो कौन कौन से है तो friends यहाँ पर जो वाणी है और वीनापानी है कमला है और सार्दा है तो friends इसमें तीन तो आपके सरसोती के नाम है वाणी, वीनापानी और सार्दा तो इसमें कमला right answer हो गया friends तो इसलिए C वाला जो option है friends वो right answer है उसके बाद next question पूछा गया था वन आरक्षी में अन्वाई सब्द का अर्थ है ब्याक्रण की अनुरुपता वाकी की अनुरुपता सब्दों की अनुरुपता या फिर दोहनी की अनुरुपता तो friends इसमें तो right answer है वो है ब्याक्रण की अनुरुपता यानि की मेल से है उसके बाद next question है friends वो है अंगुली का तद्भो रूप है तो friends जैसे कि आप जानते हैं कि तद्भो का मतलब क्या होता है जो पहले तो संस्कृत में थी उनका जो उद्गम हुआ थे उद्पत्ती हुई थी वो संस्कृत में हुई थी परंत उनमें समय के साथ विकार उद्पन हो गया तो उन्हें हिंदी में बोला जाने लगा तो friends इस परकार की जो सब्द हैं वो कौन से हैं आपको बताने हैं इन आफ्सोंनों में से तो friends पहले हैं अंगूल अंगूरी और अंगूली तो friends इसमें वाला आफ्सन है वो राइट आंसर है इस प्रकार से आपको तद्भो में लिखना है तो ये वाला राइट आंसर है सब्द है तो आग्या आपको option दिये है अच्छादन दिया है मात्रत्त और आदेश तो फ्रेंस इसमें इस्त्रिलिंग वाला जो सब्द है वो सबसे फर्ष्ट वाला option है आग्या नेक्स्ट है फ्रेंस निमलिखित मैसे कौन सा संदे विच्छेज व्यंजन संदे से संबंदित नहीं है तो फ्रेंस इसमें से आप चूच कर सकते हैं जगनात जमसार निसंदे और तत लिंग तो फ्रेंस यहाँ पर जो सी वाला option है निस्वार्थ ये वाला right answer है क्योंकि जिसम संदी क्याटिक्री में आता है यानि कि यहाँ आयाद संदी में आता है तो इसलिए यह सी वाला option है वह और right answer है उसकी बार next question है सील बंद सब्द है तत्सम है सकर है देशस है या विदेशस है जी हाँ तो इसमें जो राइट आंसर है वह है सकर सकर मतलब इसमें आपकी अलग-अलग सरणियों से सब्द मिलकर एक सब्द कर निर्मान करते हैं जैसे कि यहां पर सील प्लस बंद तो बन गया सील बंद तो इस प्रकार के सब तो होते हैं फ्रेंस वह सील बंद यानि सकल की कैटिगरी में आते हैं उसके बाद है डिगल पिंगल का संबंध है पंजाब से या फिर बंगाल से या पिर केरल से राश्तान से तो अर्थ की आधार पर वाक्य के वहीद होते हैं फ्रेंस वह होते हैं आठ इसलिए राइट आंजर क्या है ए नाइस्ट कॉशन पर फोकस करता है फ्रेंस वह र्योग की वहाँ वणओं का प्रियोग होता है सब्सक्राइब विशर्ग की रूप में अनुसवार और अनिनासिक में और उप्युक्त में ऐसे कोई नहीं तो फ्रेंस आपको यह राइट आंसर आ रहा है तो आप इस वीडियो के comment box में अपना answer दे सकते हैं फ्रेंस और वीडियो को like comment जरूर करेगा क्योंकि एसी related वीडियो आपको मिलने वाली है इस channel पर तो फ्रेंस यहाँ पर 9 वाला question पूछ रहा है कि अयो की वहाँ वड़ोंका प्रियो किसमे किया जाता है तो फ्रेंस वह किया जाता है अनुस्वार और अनुनासिक रूब में जिहां फ्रेंस तो इस सी वाला जो है right answer है next देखते हैं फ्रेंस वह है प्रेणाम वाचक भेध है संग्या का, सरनाम का, कारक का, बिशेशन का तो फ्रेंस प्रेंस प्रेणाम वाचक भेध है वह बिशेशन का है next है संसत का संग्या है जो संसत सब्द है उसमें संग्या कौन सा जुड़ा है आपको बताना है फ्रेंस तो आपके पास सबसे पहला option दिया गया है जातिवाचक भावचक और सम्हुवाचक या फिर व्यक्तिवाचक तो फ्रेंच जैसे कि आप जानता है कि सम्हु जो संचध है उसमें व्यक्तियों का समवेश होता है तो यह किसमा आएगा सम्हुवाचक मा आएगा तो इसलिए right answer क रही होगा चमोगा सी लगें एक क्वावच कहुशन है फ्रेंच वह हें हिंदी वर्ला के अनुसार क suffers में आता थे पहला option दिया गया क्या है चो भी व्यक्तिश JC और म Congयौ तो प्रेंस इसमें जो पंच पहूच्ट्टरूम आता है वह हो मह आता है तो ट्रेंस का तो रॉया पंच माक्सर की स्रेणी में आता है यह बहुत बार कॉश्चन पूछा गया है कॉम्पूटिटिव एक्जाम में तो फ्रेंस थर्टिन वाले कॉश्चन को सौल्व करते हैं भक्तिन महादेवी वर्मा की किस विध्या की रचना है आत्म कथा की जीविनी की कहानी की संस्मनात्म संस्रात्मक रेखाचित्र की जी हां फ्रेंस तो फ्रेंस आपको इस कॉश्चन को देखने के बाद एक ध्यान आ रहा होगी यह चैप्टर मैंने कहीं पड़ा है तो फ्रेंस मैं आपको बता दूं कि जब आप बारवी पास कर रहे हैं तो उस समय आपने हिंदी सब्जेक्ट है निन मैंसे प्रविशेशन है तो फ्रेंस पहले आपको मैं बता दूं कि प्रविशेशन किसे कहा दता है तो वो सब्द जो विशेशन की भी विशेशता बताए उसे हम प्रविशेशन कहते हैं तो फ्रेंस इसमें इमांदार तो नहीं हो सकता गुसल भी नहीं हो सकता और प्राकर्मी भी नहीं हो सकता, यहां पर इसके बाद है, और जो ब्धीमान है वह विक्षेशन की तेक्रिव मोर्न आ घा क्ट सब माशल पर इसके बेह ब्रॉइ वक्रोल जो हो गया है ेंति हो घार शогतै अगवार नमक तो फ्रेंश सबसे पहले यहां जान लीजिए कि देशल सब्द किसे कहते हैं जिया फ्रेंश जो कि हमारे आम भासा में बोले जाते हैं तो फ्रेंश जो आम भासा में बोले जाते हैं और अब प्रचलित हो चुके हैं तो इस प्रकार के जो सब्द हैं वो बताने का सही अर्थ है आपके पास शार अप्शन है किसी का दोस किसी के सिर पर चढ़ा जाना या फिर गलती करके रॉप जवाना बेकार की वस दूसरों के मत्थे पढ़ना या फिर कहा जाए कुछ समझा जाए कुछ तो फ्रेंस आपको इसका राइट आंसर बताना है यदि आ रहा है तो आप इस वीडियो की कॉमेंट बॉक्स में जाकर राइट आंसर दे सकते हैं तो फ्रेंस इसका राइट आंसर है कि किसी का किसी का दोस किसी और पर चढ़ा जाना तो यह इसका राइट आ तो फ्रेंद्स आपकी पाज चार दिये गए पहाड कोशी का घटवार और पंच परमेश्वर और निर्गुसानु तुमर्स में इसका efecto hun और रचना मों यह सेखर छोषय का रचना अफ महार तका निम्यंत मैं से अंगत सब्द है आगत सब्द यानि कि गें हब हमारे देश में आए हैं परन्त वह कहां से आए हैं विदेश से आए हैं तो इसम्रकार के सब्दग कौन है अग्वार सब्द जो इसमें है वह राइड सब्द है फ्रेंच उसके बार नेट देखते हैं वह लड़का सरा रहती है इस वाकी में यहाँ सब्द है इस वाइक में तो यह सब्द जुड़ा है वह क्या है कि सर्वनामिक बिशेशन है या फिर पूरी स्वाथ सर्वनाम है और निश्टे सर्वनाम है या फिर कर्म करता सर्वनाम है तो फ्रेंस इसमें आपको राइट अंसर सेलेक्ट करना है तो फ्रेंस यह क्या है लिखित में एकासरी सब्द है एकासरी सब्द का चैन करना है आपके पास चार आपसन है फ्रेंस इसमें इसमें से आप चक कर सकते हैं कि कौन सा सही आंसर है भासा स्वास महिला और कमल तो फ्रेंट इसमें तो राइट आंसर है वो है स्वास यानि बी वाला आपसन राइट आंसर है नक्ष देखते हैं 21 उत्राखंड में दुरलब वनिप्राणियों की सुरक्षा हेद्व किस स्थान को अभियान की रूप में विक्षित किया गया जिय तो उसका राइट आंसर है वो है बिनसर यानि यहां वाला आफट रहाइट है फ्रेंस्स उसके बाड़न देखते हैं भारत में दल लोक kindar का Сूजहाओ दिया था तो भारत में दल विही लोकतंद का सुजहाओ जो दिया था फ्रेंस वो है जैपरसा परकास नारायन द्वारा यानि डी वाला आफसन क्या है फ्रेंस राइट आंसर है नेक्स देखते हैं टेहरी राज्य परजा मंडल की इस्थाबना हुई थी टेहरी में नरेंदर अगर में देहरादुन में या फिर उप्युक्त मैंसे कोई नहीं तो फ्रेंस यह हुई थी देहरादून में राइट आंसर सी नक्स्ट है फ्रेंस किस सासक ने सोमपूर महाविहार का निर्मान कराया था पहला option है कुमार गुफ्त पर्थम, हर्स, धर्म साला और वीजय सेन तो इसका right answer है friends धर्म पाल इन्होंने सोमपूर महा विहार का निर्मान करवाया था friends next है निम्न मैस से कौन सा रेल मार्ग उत्राखंड का नहीं है जिया friends उत्राखंड का कौन सा राजमार्ग नहीं है इसको आपने टिक करना है तो friends रामनेगर कासिपूर मुनादावाद ये तो है हरिद्वार, राईवाला, डोईवाला ये भी है कासिपूर, खटीमा और टनकपूर ये वाला नहीं है friends इसलिए तो C वाला इसमें राइट आंसर हो गया और कार्ट गोडा महलदवानी वरेली ये तो हैई है next question है निमलिखित मैंसे किसे छेत्र में में ग्रोब वन नहीं पाए जाते हैं गंगा डेल्टा, कावरी डेल्टा, महानेती डेल्टा या फिर गोडावरी डेल्टा तो friends इसका जो राइट आंसर है वो है कावरी डेल्टा यानि वी वाला जो आफसर इसमें दिया क्या है friends वो है सही आंसर अगला question पर नज़र डालते है friends उत्राखंट की राज तितली है तो friends इसमें आपको बताना है common peacock इसमें राइट आंसर हो गया 27 का जो है राइट आंसर ये वाला हो गया नेक्स देखते है friends डालियो का डग डिया ग्यार सरकारी सस्था NGO के सस्थावग है चंडी फरसाथ भट है गोरा देवी है या फिर दामोदर राठोड है या फिर नारेंड सी नेगी है तो इसमें से आपको राइट आंसर चूज करना है तो friends इसमें जो फर्स्ट वाला option दिया गया है चंडी फरसाथ भट ये इसका राइट आंसर है friends नेक्स्ट है मौदरिक नीती का उदेशी है आंतरिक मोली इस्तर पर इस्तरीकरन या मुद्रा की तठश्ता अधिक आर्थिक विकास या उप्युक्त मैंसे सभी तो friends इसमें जो सारे option दिये गये है वो right option है इसलिए उप्युक्त सभी यानि डी वाला option right हो गया मौला राम की चित्रकला परसिद्ध है कांगरा सैली के लिए बसौली सैली के लिए या फिर गुलेर सैली के लिए या गड़वाल सैली के लिए तो इसमें से आप सेलेक्ट कर सकते है आंसर तो ये गड़वाल सैली के लिए परसिद्ध है उसके लाद computer related question पूछा गया है मैं किसी document की समग्र विसवर्ष्ट का चैन करने के लिए निमेंसे किसका उप्यूग किया जाता है जी हाँ फ्रेंस समस्ट या समग्र विसवर्ष्ट का चैन करने के लिए आप कौन सा shortcut की यूज करते हैं उसका answer बताना है तो फ्रेंस आप जाते हैं कि control प्लस ए तो all हो जाता है ए से तो इसलिए इसका right answer हो गया फ्रेंस ए वाला कि नेक्स देखते हैं लिसा निमलिखित मैंसे किस पेड़ का जय वत्पाद है तो फ्रेंस इसका जो right answer है चीड हो गया यह तो आप जानते ही है उसके बाद नेक्स कॉस्टिन है 33 निमलिखित मैंस से प्रश्ण वाचक चेहिन की स्थान पर उचित अक्षर का अंक होगा तो फ्रेंस यहाँ पर जो फ्रश्ण वाचक आपको चीहन दिये गए है इसमें आपको right answer चूज करना है तो फ्रेंस इसका right answer हो गया आई upon 20 डिवाला option right हो गया ब्रह्म देव संबंदित था कुणिद वंस से चंदर वंस से पवार वंस से या फिर कतूरी वंस से तो इसमें आप सेलेक्ट कर सकते हैं right answer तो फ्रेंस यह जो संबंदित थे कतूरी वंस से संबंदित थे निमलिखित मैसी क्या सही है बैटमेंटिल ड्रॉफ सर्विस इसनूकर इसमास ट्रिपल जंप बॉक्सिंग सीट अप पिचर होकी सेंटर पैरालल बार तो इसमें से आप सेलेक्ट कर सकता है right answer कौन सा है तो फ्रेंस इसका तो right answer है बैटमेंटिल ड्रॉफ सर्विस यह वाला अलक नंदा नदी का उद्गम स्थल है गोमुक गलेशियर से यह फिर सतुफंत गलेशियर से कपनी गलेशियर से तो फ्रेंस इसका तो right answer है सतुफंत गलेशियर है बी वाला जो इसमें ऑप्सन दिया है वह right है next question है फ्रेंस उत्राखंड की पारदिशिक भासा में भूकम की बारे में जन चाकुरुपता है तो bunny film का नाम क्या है तो कौन सी फिल बनी है चक्रचाल बनी है यह डांडी कांडी की गोद मा बनी है यह कौथित बनी है उप्यूत मैं से कोई भी नहीं तो फ्रेंस इसका तो right answer है डांडी कांडी की गोद मा बी वाला option सही है फ्रेंस उसके इसे बाड़ने भार्दि सवधान के कि अनुश्यत में नयायक पुनारलोकन की सक्ति दी गई है तो कौन सा नुश्यत है जिस में नयायक पुनारोचन का वर्नन है तो फ्रेंस वह है अनुश्यत इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो गया है नाइस्ट है उत्रपर्दिश में प्रिथक प्रवती राजी परिशत का गठन हुआ 1973-1955-1950-1948 तो इसमें यह वाल जो राइट है राइट आंसर है 1973 इसका राइट आंसर है नाइस देखते हैं सदस्च था किसका सदस्च था यह आपने बताना है तो इसका राइट आंसर है वह हो कनिष्ट राजदरवार का सदस्च था सी वाला ओफशन सही है नेक्स्ट है निमलिखित में से कौन सा दून उत्राखंड का भाग नहीं है कोटा दून पतली दून और बाटा दून और हरकी दून इन में से आप सिलेक्ट कर सकते हैं जो उत्राखंड का भाग नहीं है तो इसमें जो C है बाटा दून यहां उत्राखंड का भाग नहीं है 42 है पिर्थिवी की गोल होने के कारण 180 देशा अंतर रेखा को क्या कहा जाता है गोल होने के कारण 180 देशा अंतर रेखा को क्या कहा जाता है तो फ्रेंज उससी क्या का जाता है अंतराष्ट्री तीति रेखा इसका राइट आंसर है नश्ट है राष्ट्री सीध जली मत्शक्ष पालन सोध केंद्रक इस्तिध है मुक्तिश्वर यानि नैनिताल में दहरादुन में भीमताल में या उत्तरकाशी में तो इसका राइट आंसर है भीमताल में भीमताल में यहाद सोध केंद्र इस्तिध है नच्ट देखते हैं मुद्रा इस्पीती की स्तिती में मुद्रा का मूली क्या होता है बढ़ता है घडता है इस्तिर रहता है और या फिर उप्रिक्त में से कोई भी नहीं होता है तो फ्रेंस इसमें मुद्रा घडता है यानि कि 44 का जो राइट आंसर हो गया फ्रेंस वो हो गया घडता है यानि वी वाला आफसें राइट है स्वांग नदी सहायक नदी है गंगा की प्रहंपुत्रे की कावरे की या फिर उप्युक्त में से कोई भी नहीं तो फ्रेंज जो गंगा नदी है उसकी सहायक नदी यहां है नाच्ट है माउस की दो मानक बिंदों की बीच इस्तित हुईल का परियोग किया जाता है तो बहुत ही आसान कॉश्चिन पूछा गया है वेप रिष्टों पर किलिक करने के लिए स्क्रॉल करने के लिए या पर सट डाउन करने के लिए या फिर चैनित आइटम को किलिक करने क लिए तो फ्रेंज इसको हम स्क्रॉल करने के लिए करते हैं यूज इसलिए बी वाला आफसन राइट हो गया उसके वाण नेक्स्ट है गड़वाल विस्से विद्याले की स्थाबना कब की गई थी यह आपको बताने हैं तो यह की गई थी फ्रेंज 1973 नेक्स्ट है राकेश की तीन पूत्रिया है और परतीक पूत्री का एक भाई है तो राकेश में परिवार में कुल कितने पूरुस हैं परिवार में कुल कितने पूरुस हैं आपको बताने हैं तो फ्रेंज कितने होंगे दो ही तो होंगे तो फ्रेंज इसका तो राइट आंसर है दो नेक्स्ट है उत्राखंड में इस पर गंगा वियान का सुभारंब कब किया गया था 2009 में इसका सुभारंब कर दिया गया था उसके बाद नेक्स्ट कॉशन है दस्वा ब्रेक्स सिखर समीलन 2018 आई जित हुआ था जोहनेश्वार के दक्षण अफ्रिका में डेहली में यानि भारत में बीजिंग में या फिर मासको में तो फ्रेंच यह दक्षण अफ्रिका में हुआ था इसलिए इसका राइट आंसर है ए है नेक्स्ट 51 कॉश्चन पर विचार करेंगे फ्रेंच आईए जानेंगी हिंदी के किस महिने में फू पूश्च के लेखक हैं निव्ज इंडिया पूश्ट के लेखक हैं तो फ्रेंच इस जो राइट आंसर है जौब फ्रांसिस वाइट इसका राइट आंसर तो यह इसके लेखक हैं आथ है है तो फ्रेंच 53 कॉश्चन में पूशा कि सवुच tir raskanke sthahapna होई थी जनेवा में या सैन फ्रांसिसको में और या फिर हैंग में या फिर पैरिस में तो फ्रेंज यह हुई थी अ change जैन फ्रांसिस्को में भारती ऊइ September एं आकाडमी की कारिय करना प्रारुम और यह करना कब से प्रारंब efकर रहा था इसका अब को बताना है तो यह इसने आरम करा था 1932 से एक अक्तूबर से उसके बार नाक्स्ट है बिंबिसार का संबंध है तो हर्यक वंस से है राइट अंसर हो गया सी नाक्स्ट है कडवाल का पर्थम द्रिज्जातिय समू किसे कहा जाता है तो कॉल समू को कहा आ जाता है यह वाला राइट आंसर हो गया उसके बाद नेक्स देखते हैं स्वार्गनिक चदर्भुज है राष्टी राजमार्ग पर्योजना सी वाला राइट आंसर है उसके बाद नेक्स्ट है उत्राखंड में शड़कुल मुख्यालाई कहां इस्तित है उत्राखंड में तो यह है द्हरा दुन्म है राइट एंसर ड्य नेक्स्ट है मुद्रा का कारी है विद्वई का माधियम मुली की माव मुली का संचाइ उपव्यूक्त मेह सबी तो इस प्रकारतियों क्या हो गया सबी हो गया नेक्स्ट है जोसी मट catches ऑलि रज्यू क्या मार्ग कब सुरू किया गया जिहां फ्रेंस तो इसका राइट आंसर है फ्रेंस भी यानि अक्टूबर 1993 में इसका सुभारम हुआ था नेक्स्ट है निम्लिकित मैसे कौन सा स्केंडरी स्टोरेज युक्त का उधारन है सेकेंडरी स्टोरेज युक्त का उधारन नहीं है तो फ्रेंस इसमें से आपको बताने है आरे एम हाई डिस्क या फिर मैगनिनिटिव टैब या फिर सीडी सिक्टिवन कॉश्चिन का जो आंसर है फ्रेंस वह है आरे एम नेक्स देखने है फ्रेंस बेटिस गड़वाल की राजधानी से नगर से पोड़ी इस्थाद्रित की गई कब की गई फ्रेंस वह आपको बताना है तो यह की गई थी एटीन फुटी में नेक्स्ट है दियेगी विकलुमेर से कौन सा संगत संख्या युग में है वह आपने इसमें सेलेक्ट करना है तो इसमें जो संगत युग में है पान्सो सूला डैस आठ है नेक्स्ट है उत्राखंड में कौन सा एक वन परकार नहीं पाया जाता है तो इसमें से कौन सा वन परकार नहीं पाए जाता है उत्राखंड में वह आपने सिलेक्ट करने है तो फ्रेंस इसमें जो उस्म सदावाहर है वो वाला वन नहीं पाय जाता है उत्राखंड में नेक्स्ट है भारत का प्रतम परियावरणी अनुकूल जैव इधन का परियोग करते हुए वीमान किन सहरों की बीच उड़ा तो फ्रेंस यहां किन सहरों की बीच उड़ा था वो वाला अनसर आपको बताने हैं दो दहरादुन और दिल्ली में उड़ा था नेस्ट है वित्थी जल परताफ इस्तित है तो फ्रेंस यहां फिथोड़ागर में इस्तित है नेक्स्ट देखते हैं उत्राखंड का सबसे कम वन चीटरवाला सबसे कम वन चीटरवाला इसमें आप सेलेक्ट कर सकते हैं फिथोड़ागर वद्धमसी नगर या फिर हरुदार या फिर पोरी गड़वाल तो फ्रेंस उद्धमसी नगर में वन का चीटरवाल बहुत ही कम है तो यह इसका ट्राइड आंसर है उसके बाएन ने वह कुणिंद वन्स से समंदित है संसत की दूनों सदनों की सर्युक्त वैठक की अध्यक्षता कौन करता है संसत की दूनों सदनों की सर्युक्त वैठक करता है या अध्यक्षता करता है वह कौन करता है तो फ्रेंश वह करता है लोक्षभा का अध्यक्षता करता है राइट आ यह है खरीफ की तो इसलिए राइट आंसर क्या हो गया भी हो गया सेवंटेगा है नेक्स्ट है कि वर्थ नाइंटीन 166 में 1916 इस भी मैं भारती राश्टिक अंग्रेश के लखनू साचत्र अध्यक्स्ता किस नहीं करी थी महंदास करम चंद्र गांधी मोदिलाल नहरू या फिर एंसी चंद्रा वकर ने या फिर मजुमदार नहीं तो फ्रेंस 71 जो कॉस्टिन है उसमें आपने सेलक्ट करना है र एंसर नाक्स्ट है कुमा परिस्थ के प्रत्वम अध्यक्स कौन चुने गए थे तो जैधत जोसी को चुना गया था बी वाला राइड आंसर है और प्रेंस हिमाल्य पर्वथ माला उधारन है किसका उधारन है आपको चूचकर सकते हैं इस तो ये वलित परवतमाला से सम्मन्दित है अंग्रेजी द्वारा next question है फ्रेंस अंग्रेजों द्वारा उत्राखंड में चाय का बीज मंगवाया गया था तो कहां से मंगवाया गया था आपने यहां से select करना है प्रेंस नेपाल से सिलंका से चीन से या फिर भुटान से यह चीन से मंगवाय गया था नेस्ट है निम्लिखित में से एक सम्हो नित्टी है जोड़ा इसमें है मैं चाचली चाचली नहीं है ज्छपीली नहीं है तो 75 का जो आंसर हो जाएगा फ्रेंस पूह हो जाएगा जोड़ा नेक्स्ट है भारत में GST परिशत के अध्यक्स हैं तुवित मंत्री हैं उसके बाद ISP का पूर नाम आपको बताना है इंटरनेट सर्विस प्रुबइडर इसका राइट ऑंसर है इंटरनेट सर्विस प्रुवाइडर इंटरनेट सर्विस प्रु नाम है नेच्टे कारेगा तो फ्रेंश यहां पर आपको सही संकला भरने है तो फ्रेंश इसमें से आप चूच कर सकते हैं तो फ्रेंश इसमें जो राइट आंसर है दी वी ए सी है यानि D वाला आंसर राइट है यानि उसके बार नेक्स है फ्रेंस अंतराश्टी जै विवित्ता दिवस कब मनाया जाता है तो 22 माई को यहां मनाया जाता है फ्रेंस नेक्स्ट है 80 पार्द सेविधान के किस अनुच्छेत या किस भाग में पंचायतों की बारे में प्रावधान है किस प्रावधान में या किस भाग में पंचायतों की बारे में बताया गया है आपको बताने है तो फ्रेंस यहां पर सी वाला ओप्सन है भाग 9 में यानि सी वाल लुप्त प्राय है तो इसमें से कौन से लुप्त हो चुक है वह आपने बताने हैं तो इसमें जो पहाड़ी बटेर होते थे वह आप बिल्कुर लुप्त हो चुक है इसलिए इसका राइट अंसर है नेक्ष्ट है सहिद्राज संग की परतिक चेहिन में दर्साए गई पंगित नाच्षट है महामली पुर्म के रत मंदरों का निर्मान किससी करा था तो नर्सीं विवन ने नहीं करा था इसलिए रायिट अंसर क्या हो गया ए हो गया नाच्ष्ट देखते हैं ब्रहम् मुद स्व न 1940 निकलती है जो ब्रहम् है वह कितनी रखी गई है 12 प्रतिवर्स या फिर 500 प्रतिवर्स तो फ्रेंस इसमें 303 प्रतिवर्स प्रीवियम रखी गई है इसलिए राइट आंसर है सदेंग judgments सिखते हैं फांच कि नावजad सिख स्थमय का भारी कि छिखेशक द्वारा लिया गया सिछू सी डी से का रखा कि यह आपको बताना है तो फ्रेंज फेले कह रहा है कि सिसू जो सिसू ए है वह सिसू ए है वह सिसू बी से क्या है हलका है और सिसू वह डी से हलका है तो फ्रेंज इसमें क्या है कि डी वाला जो डी वाला जो सिसू है वह सबसे क्या है भारी है तो फ्रेंज इसलिए इसका राइट अंसर क्या हो गया बी राइट आंसर हो गया फ्रेंज 86 का उसके बाद नेक्स्ट है 87 सर उन्हीं सब आउन इस भी में कमिनेस्ट पाल्टी के किस नेता ने उत्राखण राजी की मांग का ग्यापन भारत सरकार को स्वापा था जी हाँ फ्रेंज इसमें आपकोने बताना है जो कमिनेस्ट पाल्टी के किस नेता जो कौन से नेता थे जिसने उत्राखण राजी की मांग की ग्यापन के लिए भारत सरकार को स्वापा था 87 का जो है वो है PC जोशी PC जोशी ने ग्यापन भेजा था भारत सरकार को धालीपूर कान चल विद्यूद पर्योजना इस्तित है धालीपूर जल विद्यूद पर्योजना इस्तित है युए यम्णा नगर नेहर पर है यह नेहर पर है यानी द आय वाला option राइट है भारति साउडान के किस नेचएट में सव्हंता का अधिकार-वर्णित किया गया है तो कौन स अनुचेत है आपको बताने है माइश्य क६्रिय कुछर्स 29 या फिर अनुचेत 30, 89 वो ن first ने निवादत खाना कुछ स्थाबना कुछ कूरे थी ने का री ती तो कहा उस्थ की इस्थाबना करे थी देली में 90 जो answer reference वह फती फुर सिक्री में रेगर मिट्री का दूसरा नाम क्या है रेगर मिट्री का दूसरा नाम क्या है काली मिट्री को हम काली मिट्री भी कहते हैं इंस्टिट्ट आफ पब्लिक इंटरफ्राइज इस्तिध है नहीं दिल्ली में है या फिर हैदरावाद में है या वैंगलोर में है फिर कलकत्ता में है तो इसका राइड आज़र है हैदरावाद में बी वाला ओफ्सन सही है कौन सा सेट आर तीन दो की समान है तो इसमें आपने बताने है आर तीन दो की समान है तो कौन सा होगा आपको बताने है फ्रेंज तो फ्रेंज इसमें आपको दिख रहा है C वाला 63, 8 और 3 तो इसलिए इसका राइट आंसर C है नेश्ट देखते हैं उत्राखंड वर्तमान में उत्राँचल वर्तमान में उत्राखंड में पहला विधानसवा चुनाओ हुआ तो पहला विधानसवा चुनाओ 2001 में हुआ था फ्रेंज इसले इसका तो right answer है B है next है केदार कांड़ा परवत जो केदार नात स्थापना से जुड़ा है जुड़ा हुआ है इस्तित है कहां पर इस्तित है यह आपने बताना है फ्रेंज 95 का answer तो यह है गड़ गाड़ नदी की सुरूत पर इसले इसका right answer हो गया B वाला next मैसे आपको बताना है निमन चार आकरतियो मैसे तीन किसी एक गुड़ के आधार पर समान है और एक भिन है निमन लिखित मैसे भिन आकरति का चैन करें तो फ्रेंज आप देख सकता है कि यहां पर जो आकरति बनी है यहां तिर्विज बनी है यहां पर बना है चार कोनी वाला वर्ग और यहां आयत बना है और यहां पर बन गया चतुरूज तो फ्रेंज इसमें आपको भिन वाला जो आकरति है मलब सबसे अलग जो अगर देख रही है वो बताना है तो फ्रेंच आप देख रहे हैं कि इन सभी में चार कोने हैं B, C, D में परंत E वाले में तीन कोने हैं तो इसलिए इसका राइट आज़र हो गया नेक्स्ट है राश्टी माधिमीक सिक्ष्यभयान का उद्देश्य क्या था, राश्टी माधिमी शिक्ष्यभयान जो चल रहा है उसका मुखी उद्देश्य क्या था तो फ्रेंश में सबसे पहला option दिया गया है सभी 14-18 वर्ष के बचों को गुणवत्ता पुमपरवक, सिक्ष्या परतान करना वर्ष 2020 तक सर्भामिक ठहराव या फिर दुर्गम छेतर के बचों के लिए आवासी विद्याले की सुईधा या फिर उप्युक्त सभी तो फ्रेंश इसमें जो तीनों option दिये गये हैं वो right हैं तो इसलिए इसका right answer हो गया डी next है कबुत्री देवी का संबंध है कबुत्री देवी का संबंध है लोग गीतों से लोग नित्य से, लोग कहानियों से लोग चित्र कला से तो फ्रेंश वहोड़ लोग गीतों से संबंध है next है उत्राखंड यानि उत्रांचल का निर्माण हुआ उत्तर प्रदेश पनागठन 2000 के द्वारा तो फ्रेंश 99 का जो right answer है ए है उत्तर प्रदेश पनागठन आयोग अधिनियम 2000 के द्वारा उसका नेक्ष्ट है एक घं में हमेशा होते हैं आठ को ने 6 सत्य हैं 12 किनारे और उप्युक्त सभी तो फ्रेंस इसमें सभी इसके राइट आंजर है इसलिए उप्युक्त सभी इसका राइट आंजर यानि डी वाला आफ्सन राइट है तो फ्र प्रेंस आज की वीडियो कैसे लगी लाइक कॉमेंट और शियर जोरू करना हुआ